हेलो प्यारे भाई भाई बहन, कैसे आप सब? बढ़िया होंगे। उम्मीद करते हैं कि आपके फर्स्ट SEMESTER के एग्जाम काफ़ी अच्छे तरीके से हो गए होंगे। यदि आपका एग्जाम अभी नहीं हुआ है तो एक दो महीने, एक महीने में हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको जरूरत पड़ेगी फर्स्ट ईयर के सेकेंड SEMESTER की, और फर्स्ट ईयर की सेकेंड SEMESTER की जरूरत पड़े और VNR Classes आपके लिए ना अवेलेबल हो, ये बड़ा आ, कह सकते हो कि कठिनाई की बात होगी, बड़ा दुख का बात होगा कि VNR Classes आपको सिलेबस और बाकी चीज़ें नहीं अपडेट करा पाया, बाकी Classes नहीं दे पाया। तो जल्दी से आप पेपर खत्म करिए, फिर उसके बाद लाइव सेशन में मिलते हैं। लेकिन आज प्यारा सा हमारा क्लास नहीं, एक आपके पास इंफॉर्मेशनल Classes है। मैं ज़्यादा इंफॉर्मेशनल Classes लेके आता नहीं, केवल इंपॉर्टेंट जो इंफॉर्मेशन होते हैं वही आप तक पहुंचा देता हूं। और यहाँ पे हम देखने जा रहे हैं, यहाँ पे BSc 1st year का सेकेंड SEMESTER का जो हमारा सिलेबस है ऑल यूपी यूनिवर्सिटी का, हम वहां पे बात करेंगे। इसके बाद अलग-अलग जो हमारे स्टेट की यूनिवर्सिटियां हैं उनके बारे में बात किया जाएगा, लेकिन पहले हम लोग यूपी यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है, क्योंकि यूपी में लगभग लगभग हम लोग मानते हैं कि सत्तर हजार से ज़्यादा बच्चे हमारे यूपी के पढ़ते हैं और वो यूपी के बच्चे दिख नहीं रहे हैं। थोड़ा सा जल्दी से आइए। आप लोगों ने दो हज़ार बाईस में काफ़ी सपोर्ट किया VNR Classes को। दो हज़ार तेईस में टारगेट है हमारा पाँच लाख सब्सक्राइबर का। प्लीज सारे बच्चे दबा के शेयर करेंगे और हमारे सब्सक्राइब बटन को दबाते रहेंगे तो हम यूं ही आगे बढ़ते रहेंगे। जितना परिवार मजबूत होगा, जितना बड़ा होगा, काम करने में, टीम मेंबर लाने में उतना आसानी पड़ता है। हम लोग भी बता सकते हैं बाहर के लोगों को कि भैया आ जाओ, हम लोग पांच लाख लोगों को पढ़ा रहे हैं। तो बाहर से जो टीचर्स आते हैं वो भी सोचते हैं हाँ भैया चलते हैं, पांच लाख टीचर बच्चों को पढ़ाना है। तो एक जिम्मेदारी बढ़ती है, जितनी बड़ी फैमिली होती है उतना बड़ा जिम्मेदारी बनता है, उतना प्यार बढ़ता है एक दूसरे के बीच। तो आप दो काम करेंगे, पहले अपने अपने ग्रुप्स में जो भी आपके बच्चे हैं वहां पे आप वीडियो को देखेंगे, क्योंकि इस वीडियो में काफी हम लोग डिटेल करेंगे, एक एक पॉइंट को क्या पढ़ना, कैसे पढ़ना, कहाँ इंपॉर्टेंट्स आएंगे, सारे टॉपिक को देखेंगे। उसके बाद आपको दूसरा काम करना है कि नीचे कमेंट बॉक्स दिए जा रहे हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर आप बताइए कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, कहां से बिलोंग करते हैं और पिछले कितने दिनों से मुझे को फॉलो कर रहे हैं, और आपका आगे मेरे लिए सुझाव क्या है। अपना एक स्पेशल सुझाव रेटिंग करना ना भूलिए। और यदि आपको पढ़ने मेरे एंड्रॉयड एप्लीकेशन से पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देके जाऊंगा, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक के साथ हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। वहां पे हमारे प्रीमियम कोर्सेज, जो एप्लीकेशंस पे Classes हैं और नोट्स हैं, पेपर्स हैं, सबको अच्छे तरीके से देख सकते हो। कुछ फ्री बुक्स भी वहां पे डाली गई हैं, आप उनके पीडीएफ भी वहां पे देख सकते हो अच्छे तरीके से। तो चलते हैं, इतना इन्फॉर्मेशन हुए, अब चलते अपने टॉपिक की तरफ। हम देखने जा रहे हैं यहाँ पे हमारे पास है बीएससी का, ये हमारे पास है फर्स्ट ईयर। क्या है बेटा? ये बीएससी का फर्स्ट ईयर है और ये बीएससी के फर्स्ट ईयर में हम देख रहे हैं सेकेंड SEMESTER। क्या देख रहे हैं? सेकेंड SEMESTER देख रहे हैं। हम पांच जनवरी की बात किए थे, कितना बेटा हमने बात किया था कि पांच जनवरी दो हज़ार तेईस के आसपास आपकी वीडियो अपलोड हो जाएगी, तो अपलोड हो जाएगी, ठीक है। आपको यहाँ पे पच्चीस जनवरी तक एडमिशन आप जल्दी से करा लीजिएगा। फिर उसके बाद हम लोग Classes को रिपीट मोड में डलाएंगे, ठीक है। 20 दिन का टाइम देते हैं आपको, 20 दिन में आप Classes को कंप्लीट अच्छे तरीके से कर लेंगे। तो चलते हैं इसी ZOOLOGY के सेक्शंस को अच्छे तरीके से डील करते हैं कि आखिरकार बीएससी सेकेंड SEMESTER के अंदर ZOOLOGY के क्या आउटकम होंगे, क्या हमको पढ़ने पड़ेंगे, वो जरूरी चीजें होती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे हम लोग SEMESTER सेकंड की। क्या करते हैं बेटा, यहाँ पे बात करते हैं सेकंड, सेकेंड SEMESTER की। और सेकेंड SEMESTER का जो पेपर कोड होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे बी जीरो पचास बीस एक टी। टी का मतलब थ्योरी होगा और पी का मतलब प्रैक्टिकल यहाँ पे दिया जाएगा। आप पेपर कोड मिलाइएगा, मेरी जितनी भी किताबें हैं सब पे पेपर कोड आपको मिल जाएंगी। बिना पेपर कोड की किताबें आप पढ़ रहे हैं मतलब उसमें कुछ ना कुछ डाउट होगा, आपको एक एक हेडिंग पेपर पॉइंट से देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ेंगे, पहले हम लोग पढ़ेंगे प्रोग्राम। ये कैसा बेटा, आपने फर्स्ट SEMESTER क्लियर किया, आप सेकेंड SEMESTER क्लियर करेंगे और जैसे सेकेंड SEMESTER क्लियर करेंगे आपके लिए एक सर्टिफिकेट जारी होगा, ठीक है, ZOOLOGY के अंदर एक सर्टिफिकेट जारी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये कौन सा ईयर है, फर्स्ट ईयर है, सेकेंड SEMESTER को हम लोग डील कर रहे हैं, सब्जेक्ट हमारा ZOOLOGY हो जाएगा, पेपर कोड हमारे पास हमने बता दिया आपको। कोर्स टाइटल बहुत इंपॉर्टेंट है, कोर्स टाइटल क्या पढ़ना है, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है, सबसे हार्डेस्ट टॉपिक होता है बीएससी वालों के लिए, लेकिन लोग बोलते हैं लेकिन ऐसा नहीं है, बड़ा मजा आएगा पढ़ने में। हम पढ़ेंगे बायोकेमिस्ट्री, एमएससी में जाके और टॉपिक ये डील और डल हो जाता है, काफी कैसे कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, लेकिन हम लोग ध्यान देंगे वहां पे बायोकेमिस्ट्री की बात, बात करेंगे और हमारे पास फिजियोलॉजी, हम देखेंगे कि हमारी बॉडी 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 के अंदर ऐसे कौन-कौन से केमिकल्स हैं, कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स मिलके हमारे बॉडी को बना रहे हैं, उनके बारे में पढ़ा जाएगा। और दूसरा टॉपिक पढ़ा जाएगा कि जो केमिकल्स और मॉलिक्यूल्स आपस में मिलके बने हैं वो कैसे वर्क कर रहे हैं, उनके फिजियोलॉजिकल, अ, कंडीशंस कैसा है, उसमें हम अलग-अलग टॉपिक बात करेंगे। हम बात करेंगे डाइजेशन की, हम बात करेंगे रिस्पायरेशन की, हम बात करेंगे सर्कुलेशन की, हम बात करेंगे एक्सक्रीशन की, मसल सिस्टम की बात करेंगे, इंडो, इंडोक्रिनोलॉजी की बात करेंगे, यानी बा-, काफी अच्छे टॉपिक्स हमारे पास आएंगे फिजियोलॉजी के अंदर। वही बात करेंगे हम लोग, अ, अपने, अ, बायोकेमिस्ट्री के अंदर। तो बायोकेमिस्ट्री के अंदर, अ, कार्बोहाइड्रेट पढ़ने हैं, मेटाबॉलिज्म पढ़ने हैं, उसके बाद एंजाइम्स पढ़ने हैं, उसके बाद लिपिड पढ़ने हैं, फैट पढ़ने हैं, ठीक है, इनके बारे में हमको बात करना है। तो कोई नहीं, हम लोग देखेंगे क्रेडिट नंबर 4 दिया जाएगा इनको, चलो उनको छोड़ो। कोर कैसा कंप्लीमेंट, कंपल्सरी है बेटा, इनको हम छोड़ नहीं सकते, अच्छे तरीके से पढ़ना ही पड़ेगा। मैक्सिमम मार्क्स यहाँ से, अ, 25 नंबर का जो मार्क्स होगा वो इंटरनल मिड टर्म एग्जाम से दिया जाएगा और twenty sorry thirty, seventy five number का जो एग्जाम होगा वो हमारा कहाँ से दिया जाएगा, आपके थ्योरी वाले पेपर से दिया जाएगा। इन चीजों को ध्यान रखिएगा। और पासिंग मार्क अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग होता है, लेकिन ज्यादा कॉमन यूनिवर्सिटियां होती है, कॉमन यूनिवर्सिटियों में जो पेपर, अ, परसेंटेज होता है पासिंग मार्क का वो होता है 13 नंबर आपको इसमें पाने होते हैं और 75 में 30 नंबर इसमें पाने होते हैं, ठीक है बेटा। लेकिन इतना पाके जाओगे कहाँ, आपका होता है 43% होता है, 43% मतलब सेकंड डिवीजन, कितना सेकंड डिवीजन। लेकिन हम गारंटी के साथ आपको दावा करते हैं कि आप मेरे यहाँ से या फिर अच्छे से पढ़ लेंगे, मेरे यहाँ से नहीं अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको 20 नंबर में से 22 नंबर तो यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद 75 में से कम से कम आप 60 नंबर यहाँ से पा सकते हो, यानी 22 82 कितना हो गया बेटा, 82%। कितना बेटा, बयासी परसेंट। मेरे पीछे के जितने भी Classes अभी तक हुए हैं आप देखिएगा, मेरे जितने पेपर्स हुए हैं सब पेपर में काफी बेहतर तरीके से हम लोग डील कराने की कोशिश की है कि आपको 80 परसेंट, हम लोगों ने 89 परसेंट तक बीएससी में स्कोर किया है अभी और लखनऊ यूनिवर्सिटी और इलाहाबाद यूनिवर्सिटियों में। तो हम लोग लगातार काम जारी किए हैं ताकि आपको बेहतर से बेहतर एजुकेशन दे सके। तो ये हुआ टॉपिक। अब चलते हैं हम लोग यहाँ पे कुछ बारे में बात करेंगे कि हमको क्या सीखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे जो कोर्सेज के आउटकम्स हैं बेटा वो काफी अच्छे हैं, स्टूडेंट्स काफी अच्छा सीख सकता है, उनके बारे में आप इसको पढ़ लीजिएगा, आपको ये पूरा पूरा इसका नोट्स मिल जाएगा, ठीक है, कोई डाउट इसमें होने वाला नहीं है, ठीक। यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले हम लोग अब कहाँ बात करेंगे बेटा, यूनिट नंबर फर्स्ट की। अब यूनिट फर्स्ट की जब बात करते हैं तो यूनिट फर्स्ट में हमारे पास क्या आता है, यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्या कि यूनिट फर्स्ट में हम लोग बात करेंगे structures and function of biomolecules, कि आखिरकार कुछ बायोमॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनके स्ट्रक्चर्स कैसे होते हैं, वो बनते कैसे हैं और उनके फंक्शंस क्या होते हैं, हमारे बॉडी में वर्क कैसे करते हैं, उनके बारे में बात थोड़ा सा किया जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले हमको क्या देखना है, तीन टॉपिक अलग-अलग देखने हैं, लेकिन सबसे चलते हैं पहले वाले को देखते हैं। पहले वाले टॉपिक में क्या देखना पड़ेगा, structures and biological importance of carbohydrate, ठीक है। तो एक क्लास तो समझना कि सबसे पहले हमको समझने में लग जाएगा कि आखिरकार ये जो बायोमॉलिक्यूल्स होते हैं वो होते क्या है। पहले एक क्लास तो हम इसी पे लेंगे कि आखिरकार बायोमॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, पहला क्लास हमारा यहां से हो जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट को पढ़ेंगे, एक क्लास तो हमारा कार्बोहाइड्रेट पे लग जाएगा। अच्छे तरीके से आपने कार्बोहाइड्रेट क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा था और Chemistry के अंदर, और क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था बायो के अंदर, बायोमॉलिक्यूल्स में, और बायोकेमिस्ट्री के अंदर पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ में Chemistry के अंदर, जो चैप्टर नंबर चौदह या पंद्रह है उसमें आप लोगों ने पढ़ा होगा। उसके बाद इसी कार्बोहाइड्रेट में हमें कुछ उसके सब डिविजन्स भी पढ़ने हैं क्लासिफिकेशन के अंतर्गत। उसमें पढ़ना है मोनोसैकेराइड्स के बारे में, ठीक है। उसके बाद पढ़ना है डाइसैकेराइड्स के बारे में, जिसको ओलिगोसैकेराइड्स कहते हैं। वहां पे हमको पढ़ना है पॉलीसैकेराइड्स के बारे में। उसके बाद बात करना है ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स क्या होते हैं, आखिरकार जो ग्लूकोज होता है वो अलग अलग लोगों के साथ कैसे जुड़ता है, लिपिड के साथ कैसे जुड़ता है, प्रोटीन के साथ कैसे जुड़ता है, फैट के साथ कैसे जुड़ता है, ठीक है। मतलब अलग अलग लोगों के साथ कैसे कंजुगेट करता है, इनके बारे में बात करना पड़ेगा। यानी कुल मिला जुला के छह Classes हमारे बनेंगे पॉइंट नंबर फर्स्ट से। उसके बाद सेकेंड टॉपिक में आते हैं। सेकेंड टॉपिक में हमको क्या देखना है, लिपिड के बारे में बात करना है। तो पहले एक क्लास तो हमारा लिपिड पे हो जाएगा, सातवां क्लास लिपिड पे हो जाएगा। आठवें क्लास की बात करेंगे तो यहाँ पे saturated and unsaturated fatty acid, दो टॉपिक तो यही हो गया। एक तो हमारा निकल जाएगा किस पे, आठवां टॉपिक सैचुरेटेड पे, और नौवां टॉपिक किस पे निकल जाएगा बेटा, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड पे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे ट्राई एस्टल्डिहाइड की बात करेंगे, इनके बारे में बात करना पड़ेगा, फास्फोलिपिड के बारे में बात करना पड़ेगा, यहाँ पे ग्लाइकोलिपिड के बारे में बात करना पड़ेगा, कुछ स्टेरॉइड्स।
स्टेरॉइड्स होंगे उनके बारे में बात करेंगे। इसके बाद भी अ-, अल-, अलग से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के अलग ऑर्डर के स्पेशल टाइप्स के कुछ हमारे पास लिपिड्स होते हैं, उनके बारे में भी वीडियो के अंदर बताया जाएगा। ये तो हमारे केवल वो टॉपिक है जो पेपर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, सिलेबस यूनिवर्सिटियां इसको रिकमेंड कर रही हैं, ये चीज आप जानते रहिएगा, ठीक। उसके बाद हम लोग आगे आते हैं थोड़ा सा, तो स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे, क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, general properties of alpha amino acid. क्या बात करेंगे पहले बेटा? पहले हम लोग बात करेंगे प्रोटीन्स के बारे में अच्छे तरीके से। जब प्रोटीन के सारा का, काम हो जाएगा अच्छे तरीके से, तब हम जाके किसकी बात करेंगे, अल्फा अमीनो एसिड की। और अल्फा अमीनो एसिड को पढ़ने के बाद हमको देखना पड़ेगा एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होते हैं और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होते हैं, उनके बारे में बातचीत अच्छे से किया जाएगा। उसके बाद उनके ऑर्गेनाइजेशन को देखा जाएगा कि प्रोटीन के ऑर्गेनाइजेशन कैसे होते हैं, प्राइमरी ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, सेकेंडरी ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, टर्शियरी ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, टेट्रा ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है। चारों ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे तरीके से डील किया जाएगा बारी बारी से, ठीक। उसके बाद हम लोग यहाँ पे सिंपल एंड कॉन्जुगेट जो प्रोटीन्स होते हैं वो क्या होते हैं, सिंपल एक ही क्लास के अंदर दोनों निकल जाएंगे, काफी छोटे से होते हैं। शॉर्ट टाइप्स के क्वेश्चन यहाँ से आते हैं कि कॉन्जुगेट प्रोटीन पे और शॉर्ट नोट्स लिखिए, सिंपल प्रोटीन्स पे शॉर्ट नोट्स कम आता है लेकिन कॉन्जुगेट प्रोटीन्स पे काफी आता, अच्छा आता है। Essential and non essential proteins जो होते हैं वो कैसे आते हैं, वो भी काफी अच्छे टॉपिक्स होते हैं, बड़े क्वेश्चंस आते हैं, दस नंबर क्वेश्चंस आते हैं। यानी आप लोग देखें तो पहले यूनिट के अंदर आपको ये बेसिक चीजें पढ़नी है और इस बेसिक चीजों से काफी इंपॉर्टेंस होता है कि आपको कहीं ना कहीं कॉन्जुगेट, जो हमारे पास ग्लाइको कॉन्जुगेट्स हैं ये काफी अच्छा है, स्टेरॉइड्स आपको शॉर्ट नोट्स में आते हैं, फास्फोलिपिड शॉर्ट नोट्स में आते हैं, कॉन्जुगेट प्रोटीन शॉर्ट नोट्स में आएंगे, ठीक। उसके बाद बाकी जो क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ पे जनरल प्रॉपर्टीज की बात करेंगे अल्फा अमीनो एसिड की, तो जो ये वाला क्वेश्चन बनता है ये बेटा थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, यहाँ से ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक। उसके बाद हम बात करेंगे तो हमारे पास जो हमारे मोनोसेकेराइड्स है वो थोड़े से लॉन्ग क्वेश्चन कभी-कभी बनते हैं, तो कोई नहीं। और डिफरेंट कभी-कभी आता है दोनों के लिखने के लिए, किसके बारे में हमको डिफरेंट आता है, यहाँ पे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड जो फैटी एसिड्स होते हैं इनके बारे में डिफरेंट्स आते हैं। तो कुल मिला जुला के देखा जाएगा तो जो हमारा पे, अ, आपका टॉपिक नंबर फर्स्ट होगा, मतलब ये हमारे यूनिट नंबर जो फर्स्ट है, यूनिट नंबर फर्स्ट को हम लोग पंद्रह दिन के अंदर, कितने बेटा, पंद्रह दिन के अंदर पूरा पूरा पंद्रह Classes इसके बनेंगे। कोशिश करेंगे कि दस क्लास में हो जाए, लेकिन और अतिरिक्त पढ़ाने पे जाऊंगा, एक्स्ट्रा पढ़ाने के चक्कर में पढ़ूंगा तो आपको ये टॉपिक ज्यादा लंबा जा सकता है, बट कोई नहीं, पूरी कोशिश की जाएगी कि आपको पंद्रह Classes किसके बेटा, दस से पंद्रह Classes के अंदर पूरा टॉपिक ये डिटेल कर दिया जाए, ठीक है। हर यूनिट में हम लोग टारगेट रखेंगे कि दस से पंद्रह यूनिट, अ, Classes के अंदर हमारा एक एक यूनिट कंप्लीट हो जाए, क्योंकि टाइम कम मिलेगा, चार महीने का टाइम मिलेगा, चार महीने में पूरे पूरे सौ क्लास हमको देखने हैं।
ठीक, अब उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर टू पे। यूनिट नंबर टू हमारे पास आता है जिसको बोलते हैं एंजाइम एक्शन एंड रेगुलेशंस। हम देखेंगे कि हमारे बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स होते हैं वो कैसे वर्क करते हैं, और पहले तो उनके जो एंजाइमो टेक्नोलॉजी होती है, एंजाइम कैसे काम करता है इनके बारे में बात करेंगे, एंजाइम कैसे होते हैं उनके बारे में बात किया जाएगा। फिर उसके बाद एंजाइम के एक्शन के बारे में पढ़ेंगे और हमारे बॉडी को कैसे रेगुलेट करते हैं इनके बारे में भी पढ़ा जाएगा। इसमें भी चार अलग अलग टॉपिक हैं। तब सब सबसे पहला हमारा नंबर फर्स्ट आता है जिसको बात करेंगे क्लास, यहाँ पे nomenclature and classification of enzyme. बहुत सिंपल सा है, पहले इनको बात कर लिया जाएगा। कोफैक्टर्स क्या होते हैं, बड़ा सिंपल है, अच्छे तरीके से ये शॉर्ट नोट्स में भी आता है। कैसे ये हमारे पास जो हमारे शॉर्ट नोट्स होते हैं, शॉर्ट नोट्स के अंदर भी ये पूछा जाता है, ठीक। उसके बाद स्पेसिफिसिटी ऑफ एंजाइम एक्शन, जो हमारे एंजाइम्स होते हैं वो कैसे स्पेशल जगह पे हमारे एक्टिविटी करते हैं, एक्शन करते हैं, उनके बारे में देखा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास लाइसोजाइम होते हैं और लाइसोजाइम के अंदर हमको मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन को पढ़ना है। वहां पे और लॉ की विधि, ताला चाबी परिकल्पना को पढ़ना होगा और डिफरेंट जो हमारे अलग अलग एक्टिविटीज होंगे देखा जाएगा। नाम तो नहीं लिया है लेकिन एक दो एक्टिविटी आपको करा दी जाएगी जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। उसके बाद हम तीसरे टॉपिक पढ़ेंगे, ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा मेहनत आपको इसी जगह करना पड़ेगा। आप नोट करके अभी से रख लीजिएगा, चाहे आप मेरे Classes को लेके आप पढ़िए, चाहे किसी के Classes को लेके पढ़िएगा बेटा, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि नोट करके एकदम माइंड में नोट्स बना के अच्छे से रखिएगा कि हमारा जो यूनिट नंबर सेकेंड का तीसरा टॉपिक है वो काफी इंपॉर्टेंट है, काफी और डिटेल आती है इन टॉपिक से, न्यूमेरिकल भी आते हैं। सबसे पहले एंजाइम काइनेटिक्स के नाम से इसको जानते हैं और यहाँ पे हमको देखना पड़ता है क्या, factor affecting rate of enzyme catalysed reactions, यानी कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं, ऐसे कौन कौन से कारक होते हैं जो एंजाइम के रिएक्शंस की जो एक्टिविटी होती है उनको वो प्रभावित करते हैं, ठीक। उसके बाद हमको देखना पड़ेगा डेविएशन ऑफ, ठीक, हमारे पास मेसेस यहाँ पे मॉर्टेन इक्वेशंस होंगे, मॉर्टेन इक्वेशन काफी इंपॉर्टेंट है, इनको भी देखा जाएगा। उसके बाद concept of Km and V max की बात किया जाएगा, ठीक। यानी अलग अलग जो एंजाइम इनहिबिटेशंस होते हैं उनके बारे में बात किया जाएगा। तो काफी डिटेल क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से, इसलिए मैं बता रहा हूं कि आपको ये यूनिट सेकेंड का तीसरा जो टॉपिक है वो काफी अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा, ध्यान से पढ़िएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एलोस्टेटिक एंजाइम क्या होते हैं, उनकी काइनेटिक्स कैसी होती है, रेगुलेशन ऑफ एंजाइम एक्शन, ऐसे कौन कौन से हमारे टॉपिक होते हैं या ऐसे कौन कौन सी एक्टिविटी होती है जिससे एंजाइम की जो एक्शंस होती है, जो क्रिया करने की दर होती है वो कैसे रेगुलेट होती है, इनके बारे में भी बातचीत करना पड़ेगा, ठीक है बेटा। तो ये सेकेंड यूनिट हो जाएगा। सेकेंड यूनिट में कुल हमारे पास बारह क्लास बनते हैं। कितने बनते हैं बेटा? यहाँ पे आठ से बारह, कितने बेटा? आठ से बारह Classes आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगा इस पॉइंट्स के।
अब बात करते हैं हम लोग यूनिट नंबर थर्ड की। यूनिट नंबर थर्ड काफी छोटा आता है, काफी मजेदार टॉपिक भी है इसमें, लेकिन इसमें कम मेहनत करना पड़ता है। हम लोग इसमें क्या देखेंगे, हम लोग देखेंगे metabolism of carbohydrate and lipid. आखिरकार लिपिड और मेटा, जो हमारे पास लिपिड और कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो हमारे बॉडी में उनको खत्म कैसे करते हैं, उनको डाइजेस्ट कैसे करते हैं, इनके बारे में बातचीत किया जाएगा। हम लोग यहाँ पे मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट में सबसे पहले क्या देखेंगे बेटा, हम देखेंगे ग्लाइकोलिसिस क्या होता है, सिट्रिक एसिड साइकिल क्या होता है, ग्लाइकोकंजुगेशंस कैसे होते हैं और फास्फेट और पेंटोस पैथवे क्या होता है, ठीक है, इनको देखा जाएगा। यानी कुल मिला जुला क्या देखा जाएगा, एक टॉपिक हमारा ये हो जाएगा, दूसरा टॉपिक ये हो जाएगा, तीसरा टॉपिक ये हो जाएगा, चौथा टॉपिक ये हो जाएगा, पांचवा टॉपिक ये, पांचवा टॉपिक यहाँ से, पांच टॉपिक तो यही हो गए। उसके बाद यहाँ पे ग्लाइकोजेनेसिस क्या होता है और ग्लूकोजेनेसिस क्या होता है, यानी छह टॉपिक और ये हमारा सातवां टॉपिक, सात टॉपिक यहाँ से हो जाएंगे। उसके बाद हमारे पास अगला पढ़ना लिपिड के बारे में, ये हमारे दोनों कार्बोहाइड्रेट के बारे में थे। लिपिड में हमको क्या देखना है, बायोसिंथेसिस ऑफ, यहाँ पे हमको देखना है पाल्मेटिक एसिड के बारे में, ये काफी इंपॉर्टेंट है, काफी डिटेल है, काफी मेहनत करना पड़ता है इसमें बच्चों को, ठीक है। तो आप इसको आठवां क्लास डाल देंगे, ठीक। उसके बाद हमारे पास कीटोजेनेसिस क्या होता है, नौवां क्लास। उसके बाद बीटा ऑक्सीडेशन दस क्लास हो गया। उसके बाद ओमेगा ऑक्सीडेशन हमारे पास ग्यारह क्लास हो गया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास even and odd number of carbon atoms, ये हमारा हो गया बारह, ठीक है बेटा। तो कुल मिला के बारह क्लास, यहाँ पे बारह से आप चौदह कर लीजिएगा, हो सकता है कि अंदर कुछ मटेरियल और आ जाए तो मन कर दे पढ़ाने के लिए, तो बारह से चौदह Classes आपको यहाँ से भी नोट करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। टॉपिक आप नोट करिएगा कौन दिन कितने दिन चलेगा, ठीक। वो पूरी सीरीज से हमारे एप्लीकेशंस के अंदर जैसे फर्स्ट SEMESTER के अंदर लगाया गया था ZOOLOGY BOTANY CHEMISTRY के अंदर, वैसे ही यहाँ पे भी पूरी सीरीज से वहां पे आपको लगा दी जाएगी। कोई डाउट नहीं होगा कि कौन सा कैसे पूछ रहा है और कौन कितना पूछना चाहिए, ठीक, ये चीज ध्यान दीजिए। अब बात करते हैं हम लोग अगले टॉपिक, लास्ट हमारे पास है बायोकेमिस्ट्री का, और यहाँ पे मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन्स और न्यूक्लियोटाइड्स, और इसमें विटामिन भी आता है, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ बात करेंगे हम लोग कैटाबॉलिज्म ऑफ अमीनो एसिड के बारे में, ठीक है, उनका ट्रांसमिशन कैसे होता है, उनका डीनेचुरेशन कैसे होते हैं और यूरिया साइकिल क्या होता है, इनके बारे में बात करेंगे अच्छे तरीके से। यानी एक टॉपिक ये हो जाएगा, दूसरा ये, तीसरा और ये चौथा, ठीक, ये चीज याद रखिए, ध्यान रखिएगा। अब हमारे पास क्या है, सॉरी, अब हमारे पास क्या है यहाँ पे, हमारे पास न्यूक्लियोटाइड्स कैसे होते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स का पूरा क्या कंडीशंस होते हैं, इनको कैसे हम लोग, इनका मेटाबॉलिज्म कैसे होता है, इनके बारे में बात करेंगे। विटामिन जो होते हैं वो पर्टिकुलर क्या होते हैं, यहाँ पे विटामिन का स्पेशली रोल नहीं दिया है और बताया भी नहीं है कि आखिरकार विटामिन होते क्या है और कैसे ये डाइजेस्ट होते हैं। थोड़ा सा हमारे सिलेबस में और डिटेल चाहिए था, लेकिन इन्होंने यूनिवर्सिटी वाले बताने में चूक रहे। तो पहले चलो भैया, पहले हम लोग क्या करेंगे, आठवें क्लास के अंदर, मतलब सॉरी पांचवें और छठे क्लास के अंदर एक क्लास में हम लोग यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड को पढ़ लेंगे और एक क्लास के अंदर हम लोग इसके मेटाबॉलिज्म को पढ़ लेंगे। उसके बाद वहीं सातवें क्लास के अंदर हम लोग किसको पढ़ेंगे, विटामिन को पढ़ लेंगे और आठवें क्लास के अंदर किसको पढ़ लिया जाएगा, विटामिन के और मेटाबॉलिज्म को पढ़ लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे रिव्यू करना हमको किसके बारे में, माइटोकॉन्ड्रियल रिस्पायरेटरी चेंज होता उनके रिव्यू करनी होगी अच्छे तरीके से। उसके बाद हमारे पास ऑक्सीडेशन फास्फोरिलेशन, क्या oxidative, oxidative phosphorylation and its regulations, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो मिला जुला के ये नंबर नाइन हो गया बेटा, ये नंबर टेन हो गया। तो दस क्लास आपको यहां से भी बन, बन जाएगा अच्छे तरीके से आप कर लीजिएगा कि दस से ग्यारह Classes आपको यहां भी देखने के लिए मिलेगा। तो आप क्या देख पा रहे हो अभी तक कि हमारे पास आप देखो लगभग लगभग यहां से देखो, यहां पे दस क्लास लगभग आ रहा था, यहां पे भी एवरेज दस क्लास का है, यहां भी एवरेज दस से बारह क्लास का है, यहां से भी दस से बारह क्लास का है। मतलब हम मिलाएं तो आपको देखना पड़ेगा कि पैंतालीस से पचास क्लास, कितना बेटा, पैंतालीस से पचास क्लास हमारा बायोकेमिस्ट्री का बनेगा जो हमको पढ़ना पड़ेगा ढंग से। ये पचास क्लास मतलब पचास दिन चलते हैं रेगुलर, दो महीने क्लास चलेगा, जनवरी पूरा फरवरी हम पढ़ाएंगे, तब जाके हमारे पास पूरा हमारा बायोकेमिस्ट्री खत्म हो पाएगा। एकदम एडमिशन सही टाइम पे ले लीजिएगा ताकि आपको लेट ना हो पूरा टॉपिक पढ़ने पे। वही लास्ट में आते हैं बच्चे, अभी एक बच्चा अभी फोन किया था, सर हमको अभी सिलेबस दे दीजिए, हम अभी फर्स्ट SEMESTER का पढ़ेंगे, मेरा मार्च में एग्जाम है। अब बताओ फरवरी मार्च में एग्जाम है और दो सौ क्लास ढाई सौ वीडियो हमारे एप्लीकेशन पे फर्स्ट SEMESTER के लिए है। अब ढाई सौ एप्लीकेशन मतलब वीडियो को वो कैसे देखेगा, अब आप ही समझ लो, ठीक। अब आप जानो, तो इसलिए ज्यादा लेट नहीं करना है, टाइम पे एकदम Classes को ज्वाइन कर लेनी है सभी बच्चों को। अब यूनिट नंबर फाइव की बात करेंगे, हमको देखना है यूनिट नंबर फाइव में डाइजेशन एंड रिस्पायरेशन। ये चल रहा है फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी के पहले टॉपिक के अंदर, मतलब पहले यूनिट यानी यूनिट नंबर पांच के अंदर हमको क्या देखना है, स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन एंड फंक्शन, ठीक। यहाँ पे गास्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के बारे में एंड उनसे लगे हुए जितने भी ग्लैंड्स होते हैं उनके बारे में। यानी पहले टॉपिक के अंदर हमको पूरा एलिमेंट्री कैनाल देखना है। पूरी जो क्लास इलेवेंथ में आपने alimentary canal mouth to anus, anus तक का जितना भी एलिमेंट्री कैनाल है सबको पढ़ना है डिटेल करके, काफी टाइम लगेगा इसमें। उसके बाद एक एक ऑर्गन को पढ़ने हैं। उसके बाद जितने भी ग्लैंड्स अलग से काम करते हैं यहाँ पे सब ग्लैंड्स के बारे में बात करने, जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल यानी आहार नाल के साथ संबंधित ग्रंथियां होती हैं उनको पढ़ना, चाहे हम सलाइवरी ग्लैंड्स की बात कर ले, चाहे पेनक्रियाज की बात कर ले, चाहे हम लोग एस्टेंटाइन के ग्लैंड्स की बात कर ले, चाहे ग्लैंड ब्लैडर की बात कर ले, सबको कहीं ना कहीं हमको छोटे छोटे टॉपिक में सबको निपटाना पड़ेगा अच्छे तरीके से।
उसके बाद हम देखेंगे क्या मैकेनिकल यहाँ पे and chemical digestion of food, हम लोग केमिकल एंड मैकेनिकल फूड्स को भी देखेंगे। हमारे पास एब्जर्वेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट होगा कि कार्बोहाइड्रेट का एब्जर्वेशन कैसे करते हैं, लिपिड का कैसे करते हैं, प्रोटीन्स का कैसे करते हैं, वाटर का कैसे होता है, मिनरल्स का कैसे होता है, विटामिन का कैसे होता है, इनको देखा जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे बेटा तो हमारे पास हिस्टोलॉजी ऑफ ट्रा, यहाँ पे ट्रैकिया एंड लंग्स की बात करेंगे कि आखिरकार ट्रैकिया कैसे बनी है, लंग्स का फॉर्मेशन कैसे होता है, इनके बारे में मेरे को यहाँ से पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम लोग तो यहाँ पे देखेंगे मैकेनिकल सॉरी मैकेनिज्म ऑफ रिस्पायरेशंस, रिस्पायरेशंस की एक्टिविटी क्या होती है, हमारे पास एरोबिक रिस्पायरेशंस क्या होता है, एरोबिक सॉरी एनारोबिक और एरोबिक रिस्पायरेशंस क्या होते हैं, दोनों रिस्पायरेशन की एक्टिविटी को देखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हमारे हमारे पास पल्मोनरी वेंटिलेशंस क्या होते हैं, रिस्पायरेटरी वॉल्यूम क्या होता है एंड कैपेसिटी क्या होती है, ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन, क्या ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन, कार्बन कार्ब क्या carbon dioxide in blood, respiratory pigments. हमको देखना है कि कार्बन डाइऑक्साइड के लिए और ऑक्सीजन के लिए हमारे अलग अलग जो ब्लड और रिस्पिरेटरी पिगमेंट्स होते हैं, चाहे हम बात कर ले हीमोग्लोबिन की बात कर ले, चाहे हीमोसाइनिन की बात कर ले, ठीक, हम लोग अलग अलग जो हमारे पास रिस्पिरेटरी पिगमेंट्स होते हैं सबके बारे में डिटेल बात करना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद हमारे पास क्या बात, बात करना पड़ेगा, हमारे पास ये बात करना पड़ेगा कि हमारे पास जो रिस्पायरेशंस होते हैं उनको कंट्रोल करने वाले सिस्टम्स कौन कौन से होते हैं, सबके बारे में देखेंगे। वैसे एक क्लास कहें तो जितना पढ़ा ले, मैं चाहूँ तो इस पे 50 वीडियो बना दूं इन पूरे टॉपिक के अंदर, लेकिन आपको ध्यान रखते हुए, आपके सिलेबस को ध्यान रखते हुए कम से कम आपको बता दूं बेटा इस यूनिट में 20 क्लास तो बनने ही बनने हैं। कितने बेटा? 20 क्लास तो बनने ही बनने हैं, क्योंकि काफी बड़े Classes के अंदर आते हैं। छोटे Classes हो सकते हैं लेकिन टॉपिक वाइज हम बनाएंगे, यहाँ पे कोशिश करेंगे तो आपको 20 क्लास हो सकता है घंटे घंटे के ऊपर, यानी 25 से 30 घंटे की Classes मिलेंगी यूनिट नंबर 5 के अंदर, ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं यूनिट नंबर सिक्स के अंदर। हमारे पास यूनिट नंबर सिक्स है जिसमें हम सर्कुलेशन एंड एक्सक्रीशन की बात करेंगे। ये टॉपिक थोड़ा सा छोटा आता है इसमें, लेकिन हमको क्या देखना है, सबसे पहले कंपोज कंपोनेंट्स देखना है ब्लड के एंड उनके फंक्शंस की बात करनी है। ब्लड क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, उनके ब्लड कार्पल्स कैसे होते हैं, ब्लड का फॉर्मेशन कैसे होता है, वहां तक बताएंगे कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी बनते कैसे हैं, क्या एक्टिविटी होती है, कोई नहीं बताएगा, आप देख लीजिएगा। लेकिन कोशिश किया जाएगा कि VNR Classes आपको हिंदी और इंग्लिश में मिक्स करके ये बताने की पूरी कोशिश करे कि आखिरकार ब्लड कैसे प्यूरिफाई होता है, कैसे बनता है, और हमारे पास जो एरिथ्रोसाइट्स बूस्ट फॉर्मिंग यूनिट होती है जहां से आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस गायब होते हैं, वो कैसे गायब होते हैं, सबकी एक एक्टिविटी, एक साइकिल चैन है, सबको डिटेल करके पढ़ाऊंगा, चिंता न करना। उसके बाद हमको देखना है होमोस्टैटिक्स के बारे में बात करना है, जहां पे हमको ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम, ब्लड कैसे जमता है उनके बारे में देखना पड़ेगा। ब्लड ग्रुप दो टाइप के पढ़ने, आरएच फैक्टर देखना, ओबीयू देखना एंड एमएन, सॉरी तीन टाइप मिल गया, एमएन को भी देखना है। तीन टाइप के हमारे पास ब्लड ग्रुप देखने हैं। उसके बाद हमको देखना है मैमेलियन हार्ट, जो हमारे पास स्पेशली स्तनधारी होते हैं। हमारा जो हृदय का टुकड़ा है ना, ये हृदय जो दिल कहते हो जो धड़क रहा है, हृदय जो है उसके बारे में पढ़ना, उसके स्ट्रक्चर्स को पढ़ना है, बड़ा मजा आएगा पढ़ाने में और आपको पढ़ने में मजा आएगा, इसकी गारंटी दे रहा हूँ। आगे कार्डियक साइकिल देखने हैं, कार्डियक साइकिल के अंदर कार्डियक आउटपुट और इनपुट क्या होता है, कार्डियक रेगुलेट कैसे करता है, ठीक है, मतलब हमारे पूरे जो हार्ट होती है, हार्ट के पूरे चेम्बर्स कैसे रेगुलेट करते हैं और कैसे इनपुट और आउटपुट होता है, कैसे कौन कौन से वॉल्व होते हैं, कब खुलते हैं कब बंद होते हैं, सबके बारे में अच्छे तरीके से पढ़ाया जाएगा इस बारे में। उसके बाद हमको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जो आपने इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ईसीजी जानते हैं, ईसीजी के बारे में बात करनी है। उसके बाद ब्लड प्रेशर्स क्या होते हैं बहुत सिंपल तरीके से और कैसे रेगुलेट होते हैं, उनको कैसे नियंत्रित किया जाता है, उनके बारे में हमको देखना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास नंबर पांच आता है, इसमें देखना है स्ट्रक्चर ऑफ किडनी। हमको किडनी की स्ट्रक्चर्स देखने हैं कि कैसे किडनी होता है और कैसे फंक्शंस करते हैं और उनके यूनिट क्या होते हैं। और उसके बाद हमको देखना है mechanism of urine formation, most important है, ठीक, ये पेपर में आएगा अभी। तो हमारे पास दे-, दो टॉपिक यहाँ पे देखने पड़ेंगे, स्ट्रक्चर्स देखने पड़ेंगे किडनी के और क्या क्या करता है उनके बारे में बात कर लेंगे। उसके बाद उनके नेफ्रॉन कैसे होते हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। उसके बाद हमारे पास यूरिन का जो, अ, निर्माण होता है, हमारा जो मूत्र बनता है, यूरिन के फॉर्मेशंस में कितने टाइम लगते हैं, क्या रेगुलेट होता है, कैसे केमिकल्स होते हैं, क्या बिहेवियर होता है, सबके बारे में डिटेल किया जाएगा, चिंता आप नहीं करेंगे, ठीक। तो ये होगा आपका यूनिट नंबर सिक्स के बारे में। अब बात करते हैं यूनिट नंबर सेवन, यहाँ पे देखना है नर्वस सिस्टम्स के बारे में और एंडोक्राइनोलॉजी के बारे में। हम लोग एंडोक्राइनोलॉजी मानते बताया कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं हमारे बॉडी में, वो कैसे काम करते हैं, और हमारा जो नर्वस सिस्टम्स होते हैं, क्योंकि नर्वस सिस्टम से जुड़ा हुआ ही हमारा एंडोक्राइनोलॉजी होता है, उसी से कंट्रोल कोऑर्डिनेट होता है, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे हम लोग न्यूरॉन के बारे में कि आखिरकार हमारे नर्वस सिस्टम का सबसे छोटी यूनिट हमारी न्यूरॉन्स होती है, नर्वस नर्व सेल होती है, उनके बारे में बातचीत किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे, अ, रेस्टिंग मेम्ब्रेन और पोटेंशियल क्या होता है, काफी टॉपिक छोटा सा है लेकिन मस्त है, इनको देखा जाएगा। उसके बाद origin of action, action potential and हमारे पास प्रोपोगेशन, अ, अक्रॉस ऑफ माइलिन हमारे पास। अच्छा चलो सर, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक्शन पोटेंशियल देख लेंगे, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से हमारे पास नर्व फाइबर्स होते हैं, नर्व सेल्स होते हैं जिन पे माइलिन शीथ लगा होता है या जिस पे माइलिन शीथ नहीं लगा होता है, क्यों लगा होता है क्यों नहीं लगा होता है, सबके बारे में देखा जाएगा। उसके बाद टाइप ऑफ सिनेप्स, ये सिनेप्स आप अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि आपको आगे एमएससी के एग्जाम में, आपको आगे एमएससी पीजी के एंट्रेंस एग्जाम में, आप बीएचयू जैसे बड़ी यूनिवर्सिटियों में, इलाहाबाद जैसे बड़े यूनिवर्सिटियों में या फिर डीयू जैसे बड़े यूनिवर्सिटियों में पढ़ने की चेष्टा रखते हैं तो आपको छोटे-छोटे टॉपिक ध्यान रखने पड़ेंगे, वहां से ये सब भी टॉपिक है जिसके अंदर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, हमारे पास यहाँ पे हम बात करेंगे एंडोक्राइनोलॉजी के बारे में, इंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में। यहाँ पे पिनियल पढ़ना है, पिट्यूटरी पढ़ना है, थायराइड्स है, पैराथायराइड्स है, पेनक्रियाज है, एड्रिनल है, ये जो हार्मोन्स देते हैं कैसे देते हैं, ये हमारे पास कुल हमारे पास छह ग्लैंड्स होंगे, छह ग्लैंड्स कैसे काम करते हैं सबके बारे में देखा जाएगा। लास्ट टॉपिक हमारे पास बचता है क्लासिफिकेशन ऑफ हार्मोन्स और उनके मैकेनिज्म एक्शन, कि आखिरकार हार्मोन्स कैसे होते हैं, वो कैसे एक्शन करते हैं हमारे बॉडी के अंदर, उनको देखा जाएगा। यानी कहा जुड़ा के मिला दो कुल बीस से छब्बीस क्लास यहाँ बनते हैं। कितने? बीस से छब्बीस क्लास बनते हैं। क्यों बनते हैं? क्योंकि ये जो जितने भी देख रहे हैं ना एक एक लोग, इनको एक एक को पढ़ाना पड़ता है, बड़ा लंबा होता है, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ एंजाइम में हमको ये दो दिन लगा देगा, एक दिन हमारा मैकेनिज्म समझ में आएगा, छह दिन इसमें हो गया, दो आठ दिन हो गया, एक इसमें दो दिन होता है, दस दिन हो गया, दस दिन ऊपर लग जाएगा, अच्छे तरीके से देखा जाएगा तो ठीक, कोई नहीं। लास्ट हमारा टॉपिक आता है मसल्स, मस्कुलर सिस्टम। मस्कुलर सिस्टम में हिस्टोलॉजी पढ़ना है, डिफरेंट टाइप के मसल्स की, अल्ट्रा स्ट्रक्चर पढ़ना है स्केलेटल मसल्स की, molecular and chemical basis of muscle contraction, molecular basis पे मसल का जो कंट्रक्शन होता है वो कैसे होता है उनके बारे में बातचीत किया जाएगा। उसके बाद हमारे पास है characteristic of muscle twist, muscle twist क्या होते हैं, वहाँ पे मोटर यूनिट क्या होती है, यहाँ पे अलग अलग जो मोटर कह सकते हो मोटर यूनिट होती है या फिर सब मोटर यूनिट होती है, कैसे बनते हैं कैसे नहीं बनते हैं, कैसे काम करते हैं, सबके मॉलिक्यूलर बेसिस देखा जाएगा इस यूनिट नंबर फाइव में। यहाँ पे केवल छह क्लास बनते हैं बेटा, ठीक। कुल मिला जुला के यहाँ पे हम बात करें तो लगभग लगभग देखा जाएगा तो 100 या 109 क्लास बनते थे, 109 से 127 क्लास आपको ZOOLOGY के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि ZOOLOGY के अंदर 109 से 127 यानी चार महीने लगातार क्लास चलेगा, तब जाके हम लोग पूरा कर पाएंगे। बाकी जो बचा होगा देखा जाएगा, वैसे बचेगा नहीं, आपको जब भी होगा मई में एग्जाम होगा, अच्छे तरीके से हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे सजेस्टेड कुछ पॉइंट दिए गए हैं कि आपका जो 25 नंबर का जो एग्जाम होता है, जो क्लास एग्जाम होता है, जिसको मिड टर्म एग्जाम कहते हैं, वो कैसे आते हैं, आपने फर्स्ट SEMESTER में देखा होगा। एक हमारे पास मिड, मिड टर्म टेस्ट होते हैं, मिड टर्म टेस्ट 10 नंबर के होते हैं, एक असाइनमेंट आपको दिए जाएंगे, प्रोजेक्ट दिया जाएगा तो 10 नंबर का होगा। उसके बाद क्लास के जो पार्टिसिपेट एंड अटेंडेंस होते हैं खासकर उन पे क्लास का अटेंडेंस पे 5 नंबर, और सेमिनार और जो हमारा पेपर वर्क होता है, प्रोजेक्ट होता है या फिर असाइनमेंट होता है उस पर 10 नंबर, और जो हमारा टेस्ट होता है उस पर 10 नंबर, 25 नंबर यहाँ से मिल जाएगा और 75 नंबर आपके इस पेपर से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा हम लोग पढ़े क्या, अभी हम लोग पढ़े थे बीएससी और सेकेंड SEMESTER के ZOOLOGY का पूरा डिस्क्राइब सिलेबस कि हमको कहाँ पढ़ना है, कहाँ मेहनत लगानी है, कितने Classes बनेंगे एप्लीकेशंस पे, सबके बारे में डिटेल किया। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा आपको ये पहला एहसास रहा, मेरे, मेरा और आपका साथ पहला एहसास है। तो पहले एहसास आप जिंदा रखिएगा और वीडियो को अलग से अधिक अधिक ग्रुप में शेयर करिएगा बेटा। एक बार शेयर तो करिए, थोड़ा मजा आएगा। आप भी प्यार दिखाइए, हम भी प्यार दिखाते हैं, यूं ही चल के हम लोग मंजिल तक पहुंच ही जाएंगे, ठीक। मैं आपको अपने मंजिल तक पहुंचाता हूं, आप मेरे मंजिल तक पहुंचाइए। मेरा टारगेट है आपको बेहतर नंबर के लिए और आप मेरे को एक मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट कराने पे। मैं मांग रहा हूं तेजी से, क्योंकि जितनी बड़ी नंबर्स होगी उतना बड़ा कामयाबी होगा और उतनी बड़ी कामयाबी पे हम लोग उतना बड़ा जश्न लेके आएंगे और अलग अलग टीचर्स लेके आएंगे, ताकि आपके साथ और इंटरेक्ट कर, कर सके और अच्छे से हम लोग पूरा सिस्टम को ऑर्गेनाइज करके सही टाइम पे चला सके।
तो प्लीज और छह तारीख को विंडो ओपन कर जाएगा एंड्रॉइड एप्लीकेशंस का, डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोनों का, आप डाउनलोड करके भी हमारे Classes में विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं Botany वाले सिलेबस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय एंड जय हिंद।